नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का the study line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं भारत में आपातकाल कितने तरह से लगाई जा सकती है, भारत में आपातकाल कब कब लगी और वो कौन सा समय था, और भारत में आपातकाल की घोषणा कौन करता है, यानी कि आपातकाल से संबंधित जितना भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है मैंने इस वीडियो में कवर कर रखा है और यहाँ से अधिकतर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिए क्योंकि आपको यहाँ से बहुत ही नंबर इंक्रीज होने वाला क्वेश्चंस मिलेगा। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं, वीडियो को आप पूरा देखिए। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत में कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाओं पर विचार किया जा सकता है, यानी कि भारत में कितने तरह से आपातकाल लगाया जा सकता है। तो वो लगाया जा सकता है तीन तरह से, ठीक है। पहला हो जाएगा आपका राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक है। दूसरा हो जाएगा आपका राज्य में राष्ट्रपति शासन, और तीसरा हो जाएगा आपका वित्तीय आपातकाल, ठीक है। ये तीन तरह का जो आपातकाल भारत में लगाए जा सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला हो जाएगा आपका, भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार के आपात की घोषणा कर सकता है, यानी कि कितने प्रकार के आपात की घोषणा कर सकता है भारत भारत का राष्ट्रपति, तो वो हो जाएगा तीन प्रकार का। मैंने आपको तीनों का नाम बता दिया। चलिए नेक्स्ट अगला देखते हैं। अगला है, भारत में अब तक कितनी बार आपातकाल की घोषणा हो चुकी है। तो कितनी बार भारत में आपातकाल की घोषणा हुई है फ्रेंड्स, तीन बार हो चुकी है, ठीक है। आगे हम लोग तीनों का डेट भी पढ़ेंगे कब कब हुई है। चलिए आगे देखते हैं क्या है। आगे है आपका, देश में पहली बार आपातकाल की घोषणा कब हुई थी? तो ये हुई थी 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। भारत में पहली बार आपातकाल की घोषणा कब हुई थी? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। अगला है आपका, दूसरी बार आपातकाल की घोषणा कब हुई थी? तो ये हुई थी 3 दिसंबर 1971 में, ठीक है। 3 दिसंबर 1971 में दूसरी आपातकाल की घोषणा हुई थी। अगला है आपका कि तीसरी आपातकाल की घोषणा कब हुई थी? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर होगा 25 जून 1975 में, ठीक है। तीसरी बार आपातकाल की घोषणा 25 जून 1975 में हुई थी। तो एक बार हम लोग जरा सा रिपीट कर लेते हैं फ्रेंड्स। पहला जो आपातकाल हुआ था बासठ में, दूसरा हुआ था इकहत्तर में और तीसरा हुआ था आपका पिचहत्तर में। पहला बासठ में, दूसरा इकहत्तर में, तीसरा पिचहत्तर में। फ्रेंड्स इसको याद रखें, ये पूछा जाता है, ठीक है।
अगला है क्वेश्चन कि तीसरी बार आपातकाल की घोषणा किस आधार पर की गई थी? यानी कि भारत में जो तीसरी बार आपातकाल की घोषणा हुई थी वो किस कारण से हुई थी? तो ये हुई थी आंतरिक अशांति के कारण, ठीक है। आंतरिक अशांति के कारण जो है भारत में तीसरी बार आपातकाल की घोषणा हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रपति की आपातकाल की उद्घोषणा को संसद के समक्ष उसकी स्वीकृति हेतु कितने दिनों के अंदर रखा जाना चाहिए? तो इसका राइट आंसर होगा एक माह, एक माह के अंदर जो है रखा जाना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, किस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? तो इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन। तीन सौ बावन के तहत जो है भारत के राष्ट्रपति जो है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। मैंने आपको आपातकाल जो है तीन तरह का बताया कि भारत में तीन तरह का जो है आपातकाल लग सकता है। तो मैंने आपको पहला बताया था राष्ट्रीय राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा बताया था मैंने आपको राज्य में राष्ट्रपति शासन, तीसरा बताया था मैंने आपको वित्तीय आपातकाल, ठीक है। तो ये पहला आपातकाल है फ्रेंड्स, तो पहला आपातकाल जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, प्रथम बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन प्रथम बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, राष्ट्रपति शासन की घोषणा सबसे अधिक किसके समय में की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा इंदिरा गांधी के प्रथम शासन के समय में राष्ट्रपति शासन की घोषणा सबसे अधिक समय में अधिक समय की गई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत वित्तीय आपात की घोषणा कितनी बार हुई है? यानी कि भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा कितनी बार हुई है? तो इसका राइट आंसर होगा एक भी बार नहीं, यानी कि जीरो आंसर होगा, ठीक है, यानी कि कभी नहीं हुई है, ठीक है। भारत में वित्तीय आपात की घोषणा कभी नहीं हुई है, ठीक है। अगला है आपका कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति वित्तीय आपात की घोषणा कर सकता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है अनुच्छेद 360, ठीक है। अनुच्छेद 360 के तहत जो है भारत के राष्ट्रपति वित्तीय आपात की घोषणा कर सकता है। अगला क्वेश्चन सर, किस अनुच्छेद के तहत यानी कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति राज्य में आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो अनुच्छेद 356 के तहत। एक था आपका अनुच्छेद तीन सौ बावन, दूसरा था आपका 360 और तीसरा है आपका तीन सौ छप्पन। तो मैं आपको ज़रा सा रिमेंबर करा दूं, याद करा दूं एक बार कि तीन सौ बावन जो लगेगा फ्रेंड्स वो राष्ट्रीय आपातकाल में लगेगा, ठीक है। तीन सौ छप्पन जो लगेगा फ्रेंड्स वो लगेगा आपका राज्य में जो राष्ट्रपति शासन लागू होगा उसमें, और 360 जो लगेगा फ्रेंड्स वो लगेगा आपका वित्तीय आपात में, ठीक है, वित्तीय आपात में। तो एक बार जरूर याद रखें, इसको कॉपी में जरूर लिखें कि रा, रा, राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा फ्रेंड्स अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत, दूसरा जो लगेगा तीन सौ छप्पन राष्ट्रीय राज यानी कि राज्य में राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के तहत, और तीन अनुच्छेद 360 के तहत जो है वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन होता है तो उस राज्य का कार्यभार किसके हाथ में होता है? तो इसका राइट आंसर होगा राज्यपाल के हाथ में, ठीक है। राज्यपाल के हाथ में जो है उस समय होता है जब राष्ट्रपति शासन उस राज्य में लागू होता है, ठीक है। अगला देख लेते हैं, देश में प्रथम बार किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर होगा 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को, ठीक है। 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को देश में प्रथम बार किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। अब आगे ये भी पूछ ले, लिया जाएगा कि प्रथम बार किस राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ, तो ये हुआ था पंजाब में, ठीक है। प्रथम बार किस राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ, तो इसका राइट आंसर होगा पंजाब में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। आप अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। अगला क्वेश्चन है, तीसरी बार आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा फखरुद्दीन अली अहमद। तीसरी बार जो भारत में आपातकाल की घोषणा हुई थी तो उस समय जो राष्ट्रपति थे वो फखरुद्दीन अली अहमद थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, आपातकाल के समय इसकी स्वीकृति कितने समय के अंदर संसद में रखना अनिवार्य है? यानी कि आपातकाल के समय इसकी स्वीकृति कितने समय के अंदर संसद में रखना अनिवार्य है? तो इसका राइट आंसर है एक माह के अंदर, ठीक है, एक माह के अंदर जो रखना अनिवार्य है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संशोधन में राष्ट्रपति शासन की छः माह की अवधि को बढ़ाकर बारह माह कर दिया गया? तो इसका राइट आंसर है बयालीसवां, ठीक है। तो इस तरह से राष्ट्रपति शासन का जो है छः से बारह हो गया बयालीसवें के तहत, ठीक है, बयालीसवें संशोधन के तहत।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने आपको जो है बहुत सारी जानकारी दी आपातकाल से संबंधित। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और यहाँ से बार बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के अब यहीं पे अब समाप्त करते हैं। जाते जाते मैं एक ही बात कहूँगा कि अगर आप किसी भी तरह का जानकारी लेना चाहते हैं तो मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें और मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।